हलो दोस्तों आप सबका स्वागत है आपके अपने चैनल में दोस्तों आज मैं आप सबके लिए बहुत ही महत्वपून टॉपिक लेके आई हूँ आज मैं आपको बताने वाली हूँ ब्रॉकली खाने के फाइदे के बारे में ब्रॉकली बहुत ही पौश्टिक और स्वास्त वर्थक वेंजन है ये देखने में बिलकुल गोबी जैसा होता है और ये खाने में बहुत ही स्वादिस्ट होता है बहुत से लोग इसका उप्योग सलाद या सबजियों में करते हैं कुछ लोग इसे भाप में पका कर खाना पसंद करते हैं इसका सूप भी हमारे लिए बहुत ही फाइदेमंद होता है इसे हम एक हरी सबजी के रतौर पे भी यूज़ कर सकते हैं इसमें प्रचूर मात्रा में एंटी ओक्सिडेन और फेटो केमिकल्स पाया जाता है जो हमारे रोग परतिरोधक छमता को बढ़ाता है और हमें बहुत सारी परेशानियों से छुटकारा दिलाता है इसे हम गुनों का खजाना भी कह सकते हैं इसमें प्रचूर मात्रा में प्रोटीन, कैलसियम, कार्बो हाइड्रेट, विटेमिन A, विटेमिन C, फाइबर, पोटेशियम और बहुत सारे पोशक तत्व पाये जाते हैं इसमें प्रचूर मात्रा में लवन भी पाये जाते हैं जिसकी वज़े से हमें बहुत सारी समस्याओं से छुटकारा मिलता है साथ ही ये हमारे शरीर के लिए बहुत ही महत्वपून होता है इसके उपयोग से हमारा सुगर लेबल कम हो जाता है जिससे डायविटीज का खत्रा खत्म हो जाता है अगर किसी को डायविटीज है तो उन्हें ब्रॉकली का स्तमाल करना चाहिए ऐसा करने से उनका सुगर लेवल कंट्रोल हो जाएगा और बहुत जल्द उन्हें डाइवेटी से छुटकारा भी मिल जाएगा ब्रॉकली खाने से हड्डिया मजबूत होती है क्योंकि इसमें प्रचूर मात्रा में कैलसियम होता है इसलिए हमारी हड्डिया भी मजबूत होती है इसलिए रोजाना ब्रॉकली का सेवन हमारी लिए फाइदे मंद है ब्रॉकली खाने से आपका कैलस्ट्रॉल कम होता है अगर कोई अपना weight loss करना चाता है वजन कम करना चाता है इसके लिए ब्रॉकली बहुत ही फायदेमंद है यह हमारे कैलस्ट्रॉल को कम करता है बैट कैलस्ट्रॉल को घटा कर गुड कैलस्ट्रॉल को बढ़ाता है जिसकी वज़े से आपके शरीर में जमी चर्बी जल्द खतम हो जा डाइविटीज के पेसिंट को ब्रोकली का रोजाना सेवन कराना चाहिए ऐसा कराने से वो बहुत जल्द डाइविटीज से छुटकारा पाते हैं दुस्तो अगर आपको डिप्रेशन होता है आप तनाओं में रहते हैं आपको हाईपर टेंशन की समस्या है तो इसके लिए आप ब्रोकली का इस्तमाल करें क्यूंकि इसमें प्राजूर मातरा में फॉलिक पाया जाता है फॉलिक तत्व आपका मूड सही करता है आपका विवहार सही करता है जिससे आप लोगों के सामने लजजित होने से बच जाते हैं और साथ ही ये आपके डिप्रेशन को भी बहुत जल्द खत्म कर देता है और आपका मूड सही कर देता है आखों के लिए ब्रॉकली बहुत ही फाइदे मंद है आखों का दर्द जलन या फिर आखों की रोशनी कम होने पर ब्रॉकली का स्तमाल जरूर करें ऐसा करने से आप अपने आखों के जलन और दर्द से छुटकारा पाते हैं साथ ही आपके आखों की रोशनी भी बढ़ जाती ह इसमें प्रचूर मात्रा में वीटा कैरोटीन पाया जाता है जिससे मूतिया बीन जैसे समस्याओं से भी छुटकारा मिल जाता है इसलिए हमेशा ब्रॉकली का इस्तमाल करना चाहिए कैंसर से पिडित लोगों के लिए भी ब्रॉकली बहुती फायदेमंद है अगर किसी को कैंसर है या फिर नॉर्मल इंसान भी इसका इस्तमाल करते हैं तो इससे कैंसर कभी नहीं होता ये हमारे शरीर में इम्यून बुस्ट्रिंग प्रॉपरटीज को बढ़ाता है जिसकी वज हिर्दय की समस्या से बचने के लिए हमें ब्रॉकली का समाल करना चाहिए हम ब्रॉकली को हेल्थी फूड के तरह भी यूज कर सकते हैं यह हमारे हिर्दय के लिए बहुत ही मैद्वपून होता है वजन कम करने के लिए भी ब्रॉकली आपकी बहुत मदद करता है इसमें लो क अस्तमाल सलाद या सबजी के तौर पे कर सकते हैं और ये आपके लिए बहुत ही फाइदेमंद है दोस्तो इतना ही नहीं गठिया के रोगी को भी अगर ब्रॉकली का इस्तमाल कराया जाए तो बस 15 दिन में ही उनकी गांट की समस्या दूर हो जाएगी और वो तंद्रूस्त हो ही फाइदेमंद होता है गर्भावस्ता में महिलाओं को ब्रॉकली का इस्तमाल कराना चाहिए इससे ना सिर्फ आने वाली संतान हश्ट पुष्ट होती है बलकि गर्वती महिला को भी बहुत सारी समस्याओं से छुटकारा मिलता है जैसे उल्टी या फिर कम जोरी से दोस्त तो यह थी हमारी वीडियो ब्रॉकली से होने वाले फाइदे के बारे में उमीद करती हूँ दोस्तों कि आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी और आप आज से ही ब्रॉकली को अपने रेगुलर डाइट में शामिल करेंगे अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है त फिर मिलेंगे आपकी प्रॉब्लम हमारी सॉल्यूशन मैं आऊंगी रोजाना नए नए घरेलू उपचार के साथ जिससे आप अपनी परेशानियों को दूर कर सकते हैं तब तक के लिए फिट रहें हल्दी रहें खुश रहें थैंक्यू